दोस्तों चावल के दालों को अगर आप इस तरह से दबा देते हैं तो जो भी आपका मकसद है, जो भी आपकी प्रॉबलम है वो मात्र कुछ घंडों के अंदर-अंदर ही सौल्व हो जाएगी जिहां अगर आपको अपनी किसी भी तरह की समस्या को अपनी किसी भी प्रॉब्लम को अगर सॉल्ब करना है तो बस चावल की कुछ दाने आपको लेने हैं और आपका काम हो जाएगा असलाम वालेकुम दोस्तों आपका बेहा दिस्तक्बाल है हमारे यूट्यूब चैनल में आज मैं आपको बताने जारी हूँ एक ऐसा अमल जिससे आप अपनी जो भी समस्या है जो भी प्रॉब्लम है उसे जड़ से खत्म कर सकते हैं इस एक अमल को अगर आप करते हैं जो कि चावल के उपयोग से करने वाली हूँ मैं और आपको बताने जारी हूँ अगर आपको इसमें कुछ भी मुश्किलात आते हैं आपको समस्या फील होती है तो आप हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं हमारी स्क्रीन पर आपको नंबर द क्योंकि मैं बहुत ही आसान सा एक अमल बताने वाली हूँ आपको क्या करना है कि आपको थोड़े से चावल लेने हैं अब आप पूछेंगे थोड़े से कितने तो आपको अपनी मुठी के हिसाब से लेने हैं तो मतलब एक मुठी के अंदर जितने चावल आ जाए उतने चा बाहर ना गिरें, अब जब आप उसे फोल्ड कर देंगे, उसके बाद आपको इस कागस की पोटली को एक ऐसी जगे पर दबा देना है, जहां पर इसे कोई भी देखने न पाए, वो कौन सी जगे हो सकती है, आपके घर के अंदर ही आपको ये काम करना है, आपको बाहर नहीं आपको इसे किसी को खिलाना भी नहीं है, फेकना भी नहीं है, बहाना भी नहीं है, बस आपको घर के अंदर कोई ऐसी जगे ढूणनी है, जहां पर कोई भी इसको ना देखे, क्योंकि ये जो चावल है, ये आपको उस जगे पर कम से कम साफ दिन तक रखने है, तो साफ दिन त और उसके बाद आपको इसे वहाँ पर छोड़ देना है। साथ दिन के अंदर अंदर आप देखेंगे कि आपका जो मकसद है वो पूरा हो जाएगा। लेकिन साथ दिन के अंदर ही काम हो जाएगा आपका, तो आपको चावलो को उससे पहले नहीं निकालना है। जब साथ दिन पूरे हो जाए, कहीं पर लिख लीजिए कि पहला दिन कौन सा था, साथ दिन जब पूरे हो जाए तो आपको वो चावल हों से निकालने हैं, और उसके बाद अपने घर के बाहर जाकर आपको उने फेक देना है, ऐसी जगे पर फेकना है जहां पर लोग आते जा इसे आप कीजिए अगर आपकी कोई और प्रॉब्लम है कोई और सवाल है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं आज की इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया मिलते हैं अगले वीडियो में शब्बाखेर